हेलो साथियों, स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Examगढ़ में। साथियों, हम लोग lines and angles पढ़ रहे थे, जिसके अंतर्गत हम लोग बहुत सारे न्यूमेरिकल सॉल्व किए हैं। हम इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए आगे भी कुछ न्यूमेरिकल देखते हैं। हम चैनल को वीडियो को स्टार्ट करने से पहले साथियों, आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। जैसे हमने देखा, एक सवाल ये है, लिखा हुआ है दिए गए चित्र में ए बी, ये जो हमारा ये ये जो सैंपल बना हुआ है ये है समांतर रेखा का। ए बी समांतर रेखा है सी डी के। ये दो जो हमारे सैंपल बने हैं ये ऐसे, ये समांतर रेखा का सैंपल है। दिए गए चित्र में ए बी समांतर रेखा है सी डी। यदि यदि कोण A B C A B O बराबर सौ डिग्री तथा कोण ओ सी डी बराबर एक सौ पंद्रह डिग्री हो तो कोण बी ओ सी हमको ज्ञात करना है। अब हम देखते हैं कि ये हमारा जो फिगर बना हुआ है इसी के बारे में ये दिया गया है कि कोण ए बी समांतर रेखा है सी डी, तो कोण जो हमारा रेखा ए बी है, ए बी इस ए बी समांतर रेखा है सी डी के, ये दोनों एक दूसरे के समांतर रेखाएं हैं। और कोण ए बी ओ, कोण ए बी ओ मीन्स ये वाला कोण जो हमारा है इसका मान दिया गया है हंड्रेड डिग्री तथा कोण ओ सी डी, कोण ओ सी डी मीन्स ये वाला कोण, इस कोण का मान एक सौ पंद्रह डिग्री दिया है, तो हमें कोण बी ओ सी ज्ञात करना है। कोण बी ओ सी, ये वाला कोण, ये वाला कोण हमको ज्ञात करना है। इसको सॉल्व करने के लिए हम एक समांतर रेखा बनाते हैं, क्योंकि ये दोनों भी समांतर रेखा है। इसी के समांतर एक रेखा और यहाँ से खींच लेते हैं हम, इसके समांतर इसके समांतर एक रेखा हम बना लेते हैं, क्योंकि हमने एक रूल पढ़ा था, हमने इसका इसके बारे में एक फैक्ट पढ़ा था कि जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटती है, दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटती है तो उसके एक साइड में बने हुए अंतःकोणों का योग संपूरक होता है। संपूरक में एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो इससे हमको पता चल गया कि ये कोण और ये कोण, ये दोनों कोण मिला के एक सौ अस्सी डिग्री होंगे। जब दोनों कोण मिला के एक सौ अस्सी होंगे और ये हमारा हंड्रेड दिया ही है, तो इसका मतलब ये वाला कोण हमारा अस्सी डिग्री हो गया। अंदर का कोण ये हमारा, ये जो हमारा ये कोण दिया है ये अस्सी डिग्री हो गया। और सेम कंडीशन यहाँ लगाते हैं हम लोग, ये रेखा और ये रेखा एक दूसरे के समांतर हैं, क्योंकि ये दोनों रेखाएं एक, एक दूसरे के समांतर है, हमारा दिया हुआ है ए बी और सी डी एक दूसरे के समांतर हैं, तो ये रेखा और ये रेखा एक दूसरे के समांतर है और इसी के समांतर हमने ये तीसरी रेखा भी बनाई है। तो ये सेम रूल हमारा यहाँ भी लगेगा कि दो रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काट रही है तो ये आंतरिक कोण इसके द्वारा जो बना हुआ है वो एक सौ अस्सी होगा। जब ये हमारा एक सौ पंद्रह हो गया, एक सौ पंद्रह हो गया तो इसका मतलब ये वाला कोण हमारा पंद्रह पाँच बीस, ये हमारा सिक्सटी फाइव डिग्री हो गया, सिक्सटी फाइव डिग्री हो गई ये अंदर का कोण। और इस तरह से क्योंकि ये एक एक सीधी रेखा है, क्योंकि ये एक सरल रेखा है, तो इस पर टोटल एक सौ अस्सी डिग्री बन जाएगा, टोटल एक सौ अस्सी डिग्री बन जाएगा। और जब ये हमारा अस्सी बन गया, ये सिक्सटी फाइव बन गया, तो इसका मतलब ये अंदर वाला हमारा बचा हुआ कितना हो गया, अस्सी सिक्सटी फाइव, दोनों कोण को एक सौ अस्सी में से घटा देंगे, ये अंदर का कोण निकल जाएगा फाइव वन फोर्टी फाइव। ये ये दो इन दोनों कोणों का योग वन फोर्टी फाइव हो गया है। और इस तरह से one eighty, total one eighty है, one eighty minus one forty five, और इस तरह देखते हैं फाइव, और ये हमारा थर्टी फाइव। इसका मतलब इस कोण का मान कोण बी ओ सी, जो हमसे पूछा कोण बी ओ सी, इसका मान हो गया हमारा थर्टी फाइव डिग्री। उम्मीद है साथियों आप लोगों को समझ समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आ रहा है तो चैनल को आप लाइक करते रहिए। हम अगला देखते हैं, दिए गए चित्र में ए बी समांतर रेखा है सी डी, ए बी और सी डी एक दूसरे के समांतर रेखाएं हैं। यदि कोण ओ ए बी कोण O A B equal to fifty degree दिया है कि ए बी और सी डी एक दूसरे के समांतर हैं, ए बी और सी डी एक दूसरे के समांतर हैं, कोण O A B fifty degree, कोण ओ ए बी मतलब ये कोण, ये आंतरिक कोण जो बना है ओ ए बी, ये फिफ्टी डिग्री है, तथा कोण ओ सी डी, कोण ओ सी डी ये वाला कोण, ये कोण हंड्रेड डिग्री है। तो हमसे पूछ रहा है कोण A O C, A O C means ये वाला कोण हमसे पूछ रहा है, ये वाला कोण ए ओ सी, ये वाला कोण। फिर इसमें भी हम लोग क्या करते हैं, एक समांतर रेखा बनाते हैं, क्योंकि दोनों एक समांतर रेखाएं हैं तो इसकी भी समांतर हम एक रेखा यहाँ से बना लेते हैं। इसके समांतर एक रेखा हम बना लिए इसे। हम देखते हैं, फिर सेम रूल यहाँ लगाते हैं। हम देखते हैं कि ये दोनों समांतर रेखाएं हैं, तो इसके अंतर्गत इस ये जो एक तिर्यक रेखा काट रही है, इसको जो एक तिर्यक रेखा काट रही है, इसके अंतर्गत बना हुआ कोण एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। और ये कोण अगर हंड्रेड है तो उसका मतलब ये कोण हमारा एट्टी डिग्री आ जाएगा। सेम रूल से जैसे ऊपर वाला सॉल्व हुआ था, सेम रूल से जो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटती है तो इस तिर्यक रेखा के एक साइड में बने हुए आंतरिक कोणों का योग संपूरक संपूरक होता है। तो ये दोनों मिला के एक सौ अस्सी डिग्री हो गए। तो हमको ये कोण तो मिल गया। अब हम इधर आके बढ़ाते हैं, इधर आके देखते हैं, इधर आके देखते हैं, कि जब ये दोनों हमारी समांतर रेखाएं हैं, ये दोनों हमारी समांतर रेखाएं हैं, जब दोनों समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटती है, ये वाली तिर्यक रेखा काट रही है, तो ये दोनों समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काट रही है, तो जो हमारा ये कोण बना है, ये ये टोटल और ये टोटल मिला के एक सौ अस्सी हो जाएगा, टोटल मिला के एक सौ अस्सी अस्सी हो जाएगा। जबकि हम हमको पता है कि फिफ्टी है और यहाँ तक एट्टी है, तो इसका मतलब ये हमारा वन थर्टी डिग्री हो गया टोटल। टोटल एक सौ अस्सी होना चाहिए, जिसमें से ये फिफ्टी और ये यहाँ तक एट्टी है, अब ये थोड़ा सा बचा है। इसका मतलब ये वाला कोण हमारा वन एट्टी में वन एट्टी में से हम इसको माइनस कर देंगे तो हमारी ये इतना इतना जो कोण बचा है वो हमारा आ जाएगा, और वही हमको निकालना भी है। तो one eighty minus one thirty equal to fifty degree, और हमारा फिफ्टी डिग्री आ आ गया। साथियों हम लोग ये अगला सवाल देखते हैं। दिए गए चित्र में ए बी समांतर है सी डी के, रेखा हमारा जो ए बी है ये सी डी के समांतर है। यदि कोण ओ ए बी बराबर एक सौ दस डिग्री, कोण ओ ए बी ये इसका मान दिया है कि एक सौ दस डिग्री है, कोण ओ ए बी ये वाला कोण एक सौ दस डिग्री है, तथा कोण ए ओ सी, कोण ए ओ सी मीन्स ये वाला कोण, ये वाला कोण तीस डिग्री दिया है, तो कोण ओ सी डी का मान पूछा है। कोण ओ सी डी कहने मतलब जो ये अंदर का कोण बना है ओ सी डी, ये वाला जो कोण बना है ओ सी डी, ये वाला कोण, इस कोण का ओ सी डी, इस कोण का मान हमसे पूछ रहा है। साथियों आइए इसको देखते हैं, क्योंकि दोनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं, ये दिया हुआ है हमारा, दोनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं, तो हम इसमें भी एक समांतर रेखा खींच लेते हैं, एक समांतर रेखा खींचते हैं जो कि इन दोनों समांतर रेखाओं के समांतर है, इन दोनों रेखाओं के समांतर ही खींचते हैं। और फिर भी फिर इसमें भी हम लोग वही रूल देखते हैं कि दो समांतर रेखाओं को जब एक तिर्यक रेखा काटती है, दो समांतर रेखाओं को जब एक तिर्यक रेखा काटती है तो उसके अंतर्गत उसकी उस तिर्यक रेखा के एक साइड में बने हुए अं, अं, अंतर्गत कोण जो एक दूसरे के संपूरक होते हैं। तो कहने का मतलब ये कोण और ये टोटल कोण, यहाँ से ये जो नई लाइन हमने खींची है वो टोटल एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। जब ये एक सौ अस्सी हो गया, हमको पता है ये एक सौ दस है, ये एक सौ दस है, इसका मतलब ये हुआ कि ये टोटल कोण सत्तर डिग्री हो जाएगा हमारा, टोटल कोण हमारा सत्तर डिग्री हो जाएगा। और इस ये टोटल हमारा सत्तर है और इतना हमको तीस दिया है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारा जो बच रहा है ये हमारा चालीस डिग्री हो जाएगा, और ये हमारा चालीस डिग्री हो गया।
अब फिर देखते हैं साथियों, ये ये दोनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के समांतर हैं तो इसी के समांतर एक तीसरी रेखा खींची गई है जो इनके समांतर होगी। तो ये दोनों समांतर रेखाएं, ये दोनों समांतर रेखाएं, फिर यहाँ से सेम रूल लगेगा। दो समांतर रेखाओं को जब एक तिर्यक रेखा काटती है, ये दोनों ये दोनों हमारी समांतर रेखाएं हैं। दो समांतर रेखाओं को जब एक तिर्यक रेखा काटती है, जब एक तिर्यक रेखा काटती है तो इसके अंतर्गत हमारा एक सौ अस्सी डिग्री कोण बनेगा। इसमें से ये हमारा चालीस डिग्री बन गया है, ये हमारा चालीस डिग्री मिला है हमको। तो इस हिसाब से ये हमारा ये हमारा एक सौ चालीस डिग्री हो जाएगा, एक सौ चालीस डिग्री। इसी कोण का मान पूछ रहा है, कोण ओ सी डी का मान पूछ रहा है, कोण O C D, O C D और ओ सी डी का मान आ गया हमारा एक सौ चालीस डिग्री। साथियों अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाद में आप इसको अच्छे से समझिए, लगाइए। ये जो lines and angles, रेखाएं और कोण, जो हमारा ये चैप्टर है बहुत ही ईजी चैप्टर है। इसको इसका सिर्फ कॉन्सेप्ट समझने की ज़रूरत है। जैसे आप कॉन्सेप्ट समझ लेंगे इसका, सेकंडों में इसको सॉल्व करेंगे आप। आइए हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। यह दिए गए चित्र में रेखा ए बी, ये रेखा है, रेखा का सिंबल है, इसको प्रतीक बना देंगे। दिए गए चित्र में किरण, किरण या फिर रेखा कहते हैं, किरण किरण ए बी समांतर रेखा है सी डी के। यह है ए बी, चित्र हमारा ये ये दिया हुआ है हमको, ए बी समांतर है सी डी के, ए बी समांतर है सी डी के, और बी डी जो हमारा बी डी है, ये बी डी समांतर है सी ई के। ये दोनों एक दूसरे के समांतर हैं, ये दोनों ये ये एक दूसरे के समांतर है, मतलब हम इसको आगे बढ़ा सकते हैं ऐसे, ये दोनों एक दूसरे के समांतर हैं। यदि कोण ए बी डी बराबर साठ डिग्री, ए बी डी सिर्फ इस कोण का मान दिया है साठ डिग्री है, तो हमसे पूछ रहा है कि कोण डी ई सी, कोण D E D E C sorry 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 D C E, कोण डी सी ई, कोण डी सी ई का मान हमसे पूछ रहा है। साथियों हम इसमें देखते हैं कि ये कोण हमारा साठ डिग्री है, सिक्सटी ये हमारा है, और इन दोनों इन दोनों समांतर रेखाओं को ये तिर्यक रेखा काट रही है, इन दोनों समांतर रेखाओं को ये तिर्यक रेखा काट रही है। तो इसका मतलब ये हुआ, अगर ये हमारा सिक्सटी है, ये हमारा सिक्सटी है, तो ये हमारा वन ट्वेंटी हो जाएगा, वन ट्वेंटी हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि ये इसके अंतर्गत बने हुए कोण है, इसलिए ये हमारा वन एट्टी हो जाएगा। और इसमें वन एट्टी में से ये अगर सिक्सटी है तो वन ट्वेंटी हो जाएगा ये। और यहाँ से हम देखते हैं कि ये एक सरल रेखा है, ये एक सरल रेखा है। अगर यहाँ यहाँ तक हमारा ये हमारा वन ट्वेंटी है तो इसका मतलब ये होगा कि ये ऊपर का हमारा सिक्सटी डिग्री हो जाएगा, क्योंकि इस पॉइंट पर, इस रेखा पर यहाँ पर वन एट्टी डिग्री कोण बनेगा, तो ये हमारा सिक्सटी हो गया। जब ये सिक्सटी हो गया तो इस कोण का मान हमको बताना है, इस कोण का मान हमको बताना है। अब फिर से वही रूल, दो समांतर रेखाओं को तिर्यक रेखा काट रही है, दो समांतर रेखाओं को तिर्यक रेखा काट रही है, तो इन दोनों कोणों का योग, इन दोनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होगा, इन दोनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होगा। और ये हमारा अगर सिक्सटी है तो ये एक सौ अस्सी में से सिक्सटी घटाएंगे तो इसका मतलब ये इस कोण का मान वन ट्वेंटी आ जाएगा। उम्मीद है साथियों आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। आप लोग समझ में आ रहा है तो वीडियो को शेयर कीजिए और भी अपने दोस्तों को और भी अपने फ्रेंड को बताइए कि lines and angles जो है Examगढ़ चैनल पर चल रहा है, और उनको भी कुछ पढ़ने में हेल्प कीजिए। आइए साथियों हम लोग अगला अगला देखते हैं। रुक गए साथियों, आइए हम अगला सवाल देखते हैं अपना। इसमें दिया गया कि दिए गए चित्र में ए बी समांतर रेखा है सी डी की। ये फिगर हमको दिया हुआ है एग्जाम में, अगर हम एग्जाम में रहेंगे एग्जाम तो हमको ये फिगर मिलेगा बना बनाया। दिए गए चित्र में ए बी समांतर रेखा है सी डी और, और ये सी डी समांतर रेखा है ई एफ, ए बी समांतर रेखा है सी डी और सी डी समांतर रेखा है ई एफ। कहने का मतलब अगर ये तीनों तीनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं, तीनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं। यदि कोण ए बी सी बराबर सेवेंटी डिग्री, कोण ए बी सी इस कोण का मान दिया है सेवेंटी डिग्री तथा कोण सी ई एफ का मान दिया है एक सौ चालीस, सी ई एफ ये कोण एक सौ चालीस डिग्री दिया हुआ है। कोण बी सी ई, कोण बी सी और ई मीन्स ये वाला कोण, ये वाला कोण जो दिया है इसका मान दिया है एक्स डिग्री। तो इसी एक्स का मान पूछ रहा है हमसे, इसी एक्स का मान हमसे पूछ रहा है। साथियों इसको हम सॉल्व करते हैं। हम इस रेखा को थोड़ा सा और आगे तक बढ़ा लेते हैं, इस रेखा को हम थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं यहाँ तक। हम देख रहे हैं कि ये तीनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं, तो इन दोनों रेखाओं को लेते हैं, ये दोनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं और एक तिर्यक रेखा इनको काट रहा है। तो इनका जो आंतरिक कोण बनेगा, इस रेखा के एक साइड में जो आंतरिक कोण बनेगा वो एक दूसरे के संपूरक होंगे, मतलब एक सौ अस्सी डिग्री होंगे। तो ये कोण हमारा, ये कोण हमारा, ये कोण और ये कोण एक सौ अस्सी डिग्री बनेगा।
जब ये दोनों कोण एक सौ अस्सी डिग्री बनेंगे तो इसका मतलब अगर ये सत्तर है तो ये हमारा एक सौ दस डिग्री हो जाएगा, एक सौ दस डिग्री हो जाएगा। जब ये हमारा एक सौ दस हो गया, हमको पता है कि ये एक सीधी रेखा है, ये हमारी एक सरल रेखा है, तो इस पर टोटल टोटल हम एक सौ अस्सी बनेगा, टोटल एक सौ अस्सी बनेगा। और फिर देखते हैं इस फिगर में, इधर देखते हैं हम कि ये दोनों समांतर रेखाएं हैं, ये दोनों समांतर रेखाएं हैं, इनको एक तिर्यक रेखा ई सी, जो हमारा इस अगर ये पॉइंट हमारा सी है तो ई सी जो एक तिर्यक रेखा है जो इनको काट रही है इन दोनों समांतर रेखाओं को, सी डी और ई एफ को तिर्यक रेखा ई सी काट रही है। फिर सेम कंडीशन यहाँ जाएगा, इसके अंतर्गत हमारा एक सौ अस्सी डिग्री बनेगा। ये अगर हमारा एक सौ चालीस डिग्री बन गया है तो इसका मतलब ये ये कोण हमारा चालीस डिग्री बन जाएगा, टोटल हमारा एक सौ अस्सी रहेगा ये, तो इसका मतलब ये हमारा चालीस डिग्री बन जाएगा। अब हमको ये इधर का भी कोण ज्ञात हो गया और इधर का भी कोण ज्ञात हो गया और टोटल एक सौ अस्सी है, हमको ये भी पता है। तो ये दोनों मिला के एक सौ दस और चालीस, एक सौ दस और चालीस हमारा हो गया एक सौ पचास। जब ये हमारा एक सौ पचास हो गया तो इसका मतलब जो हमारा ये बीच का कोण बच रहा है एक्स डिग्री जिसका मान दिया हुआ है, एक्स डिग्री जिसका मान दिया हुआ है वो हमारा आ जाएगा थर्टी डिग्री। उम्मीद है साथियों आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। इसका स्क्रीनशॉट रखना चाहे तो रख लीजिए। साथियों हम अगला देखते हैं, दिए गए चित्र में किरण ए बी या फिर रेखा ए बी समांतर रेखा है सी डी की। साथियों ये हमारा ये हमारा किरण का लोगो होता है, किरण का निशान होता है, जिससे हमको ये मतलब ये रेखा यहाँ पे कटी नहीं है, इस आगे ही बढ़ती चली जा रही है, इसका कहीं अंत नहीं है, ये बढ़ती चली जाएगी आगे तक। हम इसमें सिर्फ एक पॉइंट मानते हैं कि ये इस पर रेखा ही मान लेते हैं कि सी डी यहाँ से यहाँ तक की दूरी, उसको मान के उस पॉइंट को हम अपना एक निर्धारित करते हैं कि यहाँ पे बी है, यहाँ पे हमारा डी है। तो चित्र में ए बी और सी डी एक दूसरे के समांतर हैं, ए बी और सी डी, सी हमारे यहाँ पे बना हुआ है, ए बी और सी डी एक दूसरे के समांतर हैं तथा कोण सी ए बी, कोण सी ए बी, ये कोण कोण सी ए बी ये अस्सी डिग्री दिया हुआ है, कोण सी ई एफ का मान तीस डिग्री है, कोण सी ई एफ इस कोण का मान तीस डिग्री दिया है। तो हमसे कोण पूछ रहा है सी ई सी एफ ई, कोण सी एफ ई मीन्स ये वाला कोण जिसका मान एक्स डिग्री दिया हुआ है, जिसका मान एक्स डिग्री दिया हुआ है, तो इसी के मान पूछ रहा है कि एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स की वैल्यू कितनी है। दोस्तों हम लोग देखते हैं कि ये दोनों रेखाएं समांतर रेखाएं हैं, ये दोनों रेखाएं समांतर रेखाएं हैं। जब इनको एक तिर्यक रेखा काट रही है तो ये कोण और ये कोण हमारा संगत कोण बन गया। हमने एक रूल पढ़ा था कि दो समांतर रेखाओं को जब एक तिर्यक रेखा काटती है तो जो हमारा संगत कोण बनते हैं वो बराबर होते हैं। संगत कोण बराबर होते हैं, कहने का मतलब इस कोण का संगत कोण ये कोण हो गया और इस कोण का संगत कोण ये कोण हो गया। सेम यही फिगर हमारा ऐसे बन गया घूम के कि ये हमारे दो समांतर रेखाएं हैं और तिर्यक रेखा काट रही है। जैसे इस रेखा के नीचे ये कोण है, इसलिए इसलिए इस रेखा के नीचे ये कोण जो बन रहा है ये दोनों एक दूसरे के संगत कोण हैं। तो ये तो इस इस रेखा के नीचे ये बना हुआ है अगर, तो इस रेखा के नीचे ये भी है, तो ये दोनों कोण एक दूसरे के संगत कोण हैं। अगर ये कोण हमारा संगत कोण है तो इसका मतलब ये कोण हमारा अस्सी डिग्री है। इस कोण की वैल्यू अस्सी है तो इसकी वैल्यू अस्सी रहेगी। अब हम देखते हैं कि ये ये एक समांतर रेखा है, सॉरी ये हमारा एक सरल रेखा है, ये हमारा सरल रेखा है। अब इस सरल रेखा में ये टोटल हमारा टोटल हमारा एक सौ अस्सी बन जाएगा, टोटल हमारा एक सौ अस्सी बन जाएगा। ये टोटल इतना तो हमारा अस्सी हो गया है, इतना हमारा अस्सी हो गया है। और जब इसका मतलब ये अंदर अंदर का जो ये कोण बन रहा है, अंदर का जो जो ये कोण बना है ये हंड्रेड डिग्री हो गया, ये कोण हमारा हंड्रेड डिग्री हो गया। और ये क्योंकि हमको पता है ये त्रिभुज है, ये यहाँ से एक त्रिभुज है, त्रिभुज के तीनों आंतरिक कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। हमने बहुत पहले ही पढ़ा है, इसके पहले जो बहुभुज पढ़े थे उसमें भी हमने इसको अच्छे तरीके से समझा था। तो ये हमारा एक वन एट्टी हो गया। वन एट्टी में ये हमको पता चल गया कि ये हमारा हंड्रेड, ये हमारा थर्टी, ये हमारा हंड्रेड, ये हमारा थर्टी और मिला दोनों मिला के एक सौ तीस डिग्री हो गया। इसका मतलब ये तीसरा कोण एक्स बच बच रहा है, इसकी वैल्यू हो गई इसकी वैल्यू हो गई फिफ्टी डिग्री और तीनों मिला के हमारा एक सौ अस्सी आ गया। इसका मतलब ये हमारा फिफ्टी डिग्री हो गया। उम्मीद है साथियों आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आ रहा है अगर आपको समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।